हां तो इस्टुडेंट बच्चे लोग खुश हो जाओ क्यूंकि आज मैं आपके लिए लेकर आयूं मातर 78 रुपे में 131 ग्राम प्रोटीन वाला डायेट प्लान और इस डायेट प्लान की खास बात ये है कि इसमें किसी भी सप्लिमेंट का इस्तिमाल नहीं किया गया है सारे बिटामिन्स मिननल्स आपको इसी डायेट प्लान के अंदर मिल जाएंगे आपको किसी भी किसिम का सप्लिमेंट खरीदने की जरूत नहीं पड़ेगी और इसमें बहुत ज्यादा महेंगे फूर्ट का भी इस्तिमाल नहीं किया गया है चाहे आपका बजट कितना भी कम जरूत होती है कब आपको कितना कार्बो एडेट हेल्दी फैट उगेरा लेना चाहिए जिससे कि आपकी मसल्स ज्यादा से ज्यादा ग्रोथ करें तो बिल्कुल भी आपका और अपना भी टाइम बेस्ट नहीं करके डारेक्ट मुद्दे पर आते हैं दोस्तों बॉड़ी ब आपको जो भी प्री और पोस्ट वर्काउट मील बताऊंगा उसे आप अपने हिसाब से अर्जेश्ट कर लेना क्यूंकि सब का वर्काउट करने का टाइम अलग-अलग होता है कोई सुबह वर्काउट करता है और कोई सामको करता है तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले बात आलू और केला तो आपको क्या करना है कि इन दोनों में से कोई भी एकसिज आप ले सकते हैं तो आप एक केला भी ले सकते हैं और इसके साथ में लेना आपको 100 गराम दई अभ दोस्तों इस डाइट से आपको बोड़ी को मिलता है पूरी 11 y. प्रोटीन भर्पूर मात्रा में कार्बोएडेट, पोटासियम, विटामिन C वो भी सिर्फ आठ रुपे में और दोस्तों मातर आठ रुपे की ये सस्ती डाइट वर्काउट के दौरान आपको भरपूर एनर्जी देती है आपकी बोडी को एनाबॉलिक में रखकर आपके मसल्स लॉस के खत्रे को कम करती है दोस्तों यहाँ पर हमारी जो दूसरी बोडी बिल्डिंग डाइट है वो है पोश्ट वर्काउट मील दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूँ कि अगर आपको जल्दी बोडी बनानी है बोडी को हमेशा पंप रखना है तो प्री और पोश्ट वर्काउट मील आपको कभी भी स्किप नहीं करना है क्योंकि यह दो मील मसल्स ग्रोथ की सबसे बड़ी बिंडो है दोस्तों पोश्ट वर्काउट मील में हमारी बोडी को सबसे ज़्यादा न्यूट्रेशन की जर्वत होती है जिसमें की सबसे में चीज होता है प्रोटीन इसमें हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रोटीन को कंज्यूम करना है दोस्तों पोश्ट वर्काउट मील में आपको लेना है 100 ग्राम मूंग की दाल और 25 ग्राम सोयबीन के दानी इस डायट को एक दिन पहले आपको पानी में बिगोकर रखना पड़ेगा और दूसरे दिन वर्काउट करने के तुरंत बाद में अच्छी तरह से चबा-चबा कर ख दोस्तों मैं आपको बता दू कि मात्र 15 रुपे की इस देशी डायट से आपको मिलता है 49 ग्राम प्रोटीन और आपकी जानकारी के लिए मैं आपको एक और बात बता देता हूं कि आज कल ये जो मार्केट में धड़ले से बिकरा है प्लांट प्रोटीन उसमें सबसे जादा मूंग दाल, सोयबीन, चना, उगेरकाई इस्तेमाल होता है और जिसे बाद में आप 2000 रुपे का खरीद कर पीते हो दोस्तों इस डायट से आपको 49 ग्राम प्रोटीन के साथ में सबी किसिम के बिटामिन्स, मिननल्थ और भरपूर मात्रा में कार्बोहड़ेट और फाइबर आप दोस्तों यहाँ पर हमारी जो तीसरी मसल्स बिल्डिंग डायट है वो है आपके ब्रेकफाइस्ट जो भी आप नास्ता करते हो उसमें आपको दो हौलेक को जरूर सामिल करना है वैसे आप 4 हौलेक भी रोजाना खा सकते हो लेकिन 2 तो आपको जरूर से जरूर खाने है अगर आपको बरपूर मातरा में बिटामिन D, प्रोटीन और सभी किसम के अमीनो एसिड चाहिए तो दो हो लेग आपको रोजाना जरूर खाने चाहिए इसका जो पीला वाला भाग होता है उसको आपको फेकना नहीं है क्योंकि उसमें सबसे ज़्यादा बिटामिन D होता है और अंडे के पीले वाले भाग में जो फैट होता है उससे अमारे सरीर में टेस्टरसोन आर्मोन का लेबल वरता है जो कि ज़्यादा मसल्स गेन करने के ल जरूरत नहीं है बस लेंच करते समय आपको कुछ बातों का विसे ध्यान लखना है पहले बात तो लेंच में एक कटोरी कोई सी भी दाल आपको जरूर लेनी है दाल में आपको अच्छा खासा प्रोटीन मिल जाता है साथ में चार गेहूं के आटे से बनी हुई रोटी आपको बता दूँ कि एक कटोरी दाल से आपको साथ से आठ गराम प्रोटीन मिल जाता है और चार गेहूं की रोटी से आपको करीबन बारा गराम प्रोटीन मिल जाता है अब दोस्तों यहां पर आमारी जो पांच वी बॉडी बिल्डिंग डायेट है वह आपका स्नेक्स जिसे आपको लेना है पचास गराम बुना हुपा चना, 50 गराम भुनीवी मुंग फली डेखो पचास गराम बुना हुआ चना आपको 5 रुपए का मिलता है प्रोटीन दस गराम 50 ग्राम भुनी हुई मुंखली आपको 6-7 रुपे की मिलती है प्रोटीन 13 ग्राम टोटल रुपे 11 और प्रोटीन हो गया 20 ग्राम अब इस सस्ती डाइट से आपको क्या-क्या और मिलता है नहीं पता है तो मैं आपको बताता हूँ आपको मिलता है कार्बोडेट एनरजी के लि फूड खाते हो उसमें आपको 100 ग्राम पनीर को जरूर से जरूर रैट करना है मैं आपको रिकमेंड करूंगा क्यूंकि पनीर में कैसीन प्रोटीन होता है जो कि रात पर आपके मॉसल्स को रीकवर करने का काम करता है इसलिए जितने भी बड़े-बड़े बॉडी बिल्डर को आपने देखा होगा वो कैसीन प्रोटीन को हमेशा डिनर में लेते हैं क्यूंकि ये मसल्स की रीकवरी के लिए बहुत जरूरी होता है देखो यार 100 ग्राम पनीर आपको मातर 20 रुपे का मिलता है और कोई भी बच्चा इसे आसानी से अफोर्ट कर सकता है 18 ग्राम कैसीन से भी ज्यादा प्रोटीन मिल जाता है वो भी शिर्फ 80 रुपे से भी कम में तो कम बजट में अच्छी बॉडी बनाने के लिए परफेक्ट डाइट प्लान है ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट और लाइक करके जरूर बताएं मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक क अगले जाए हिंद